भविष्य किसी का सुरक्षित नहीं है, भविष्य का निर्माण करना पड़ता है और संतान को काबिल बनाना होता है, होशियार बनाना होता है, हुनरमंद बनाना होता है। यही सबसे बड़ा उपहार उनके लिए हो सकता है। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं मोहित kamal shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही साथ आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं भी देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं पंचांग से। तारीख 15 नवंबर 2023 है, दिन बुधवार का है और विशेष उपाय मैं आज आपको बता रहा हूं भाई दूज मनाने के पीछे का रहस्य क्या है, ये इस एपिसोड के अंत में बताऊंगा, तो अंत तक बने जरूर रहना होगा। संवत 2080 का कार्तिक शुक्ल पक्ष चल रहा है। द्वितीय तिथि रहेगी एक बज के उनचालीस मिनट तक, जिसके बाद में तृतीय तिथि आरंभ होगी। ज्येष्ठा नक्षत्र रहेगा, वृश्चिक राशि में चंद्रमा रहेगा और राहुकाल का समय दोपहर के 12 बजे से 1:30 बजे तक। तो शुभ चौघड़िया आज के दिन आपको दो बार प्राप्त होगा, सुबह 7 बजे से 10 बजे तक और 5:30 बजे शाम के वहां से लेके 7 बजे तक। उत्तर दिशा में आज के दिन यात्रा करना आपके लिए परेशानी बना सकता है, क्योंकि दिशाशूल दोष लग रहा है। तो वहीं दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए तिल खा करके आप अपनी यात्रा आरंभ कर सकते हैं। फिर बात आती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आश्रय योग, अनफा योग, सम योग, उभयचर योग, नीच भंग राजयोग, अखंड साम्राज्य योग और केंद्र त्रिकोण राजयोग का आज के दिन आपको साथ मिल रहा है। अब बात करते हैं लाख रुपए की। यदि पति को बात बात पर बिना बात ही गुस्सा आ जाता है, कभी पत्नी पर, कभी बच्चों पर, कभी नौकरी पर, कभी पड़ोसियों पर, कभी नौकरों पर, तो आपको एक छोटा सा उपाय करना है। सूखी लाल मिर्च आपको मालूम होगी आपके किचन में है, उसके उतने ही बीज लीजिए जितनी पति की आयु है और उन बीजों को उस समय आग पर लगाएं या डाल दें जब पति घर पर वापस आते हैं या तो फिर वो घर पे उपस्थित हों। इस उपाय का पति को पता नहीं होना चाहिए, बस इस बात का ध्यान रखें। सिर्फ और सिर्फ गंध मिलने पर उन्हें ध्यान चले कि कुछ जल रहा है। अगर पत्नी यानी कि सुहागिन महिला जो अपने पति के निमित्त ये करती है, तो ये देखेंगी कि पति के स्वभाव में अपने आप चिड़चिड़ापन हो कम होना शुरू कर देता है और इस प्रकार का प्रयोग आप जरूर कर सकते हैं। पर अगर आप पति हैं जो अपनी पत्नी के गुस्से से परेशान रहते हैं, तो आप भी ये उपाय जरूर कर सकते हैं। ऐसा कब तक करना है? अब सवाल दूसरा यही आता है, तो लगातार सात दिनों तक आपको एक ही समय पर यह उपाय करने की जरूरत है। यानी कि अगर शाम को आप करते हैं तो सात दिनों तक शाम के समय करेंगे, अगर रात को करते हैं तो सात दिनों तक लगातार रात में ही करेंगे। इस बात का जरूर आप ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। एट्थ हाउस में चंद्रमा, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी फोर डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन सेवेंटी परसेंट आपके लिए सपोर्टिव बनाते हैं, पर ऐसे समय में घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं आपको अपनी हेल्थ को लेकर के खास तौर पे ध्यान देना है, क्योंकि ब्रीथिंग प्रॉब्लम, चाहे हम अस्थमा की बात कहें, ब्रोंकाइटिस की बात कहें या फिर एयर पोल्यूशन की वजह से सांस लेने में परेशानी इस समय में देखने को मिल सकती है। खासतौर पे लंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स इस समय में उत्पन्न होती नजर आ सकती हैं। तो वहीं रिसेंट सर्जरी से जो बाहर आए हैं उनको अपना ध्यान रखने की ज्यादा जरूरत रहेगी। अगर हम बात करते हैं व्यापार की, नौकरी की, कमाई की, तो यहां पर आज के दिन गुस्सा और आवेश के कारण स्वयं का नुकसान करते नजर आ सकते हैं। ऐसे समय में कहीं ना कहीं अगर अपने गुस्से को कंट्रोल करते हैं तो कह सकता हूं कि कमाई होगी, पर उस कमाई से संतुष्ट आप फिर भी नहीं रहेंगे। यहां पर स्ट्रगल का दिन है, प्रिजर्वेशन का दिन है, ज्यादा खर्च कर देंगे, ज्यादा कोशिशें करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ थकान और खर्च ही रहेंगे, पर कमाई फिर भी आपको संतुष्टि वाली प्राप्त नहीं होने वाली। ऐसे समय में एक राय छोटी सी दूंगा, चाहे यंगस्टर्स हैं या मैरिड कपल्स हैं, अपने लाइफ पार्टनर्स के साथ में इस समय में थोड़ा जो बर्ताव है उसको विनम्र रखें। आपकी आवाज में, आपके शब्दों में थोड़ा प्रेम ज्यादा रखें। इस बात का ध्यान रखते हुए आज के दिन को बताना ज्यादा जरूरी है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए मरून कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं वृषभ राशि की, तो आपके लिए सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं, पर विपत तारा का साथ है जो ओवरऑल सिचुएशन को आपके लिए इस समय में 75% पॉजिटिव बनाता है। चाहे हम यहां पे कहें कि लेन देन की बात हो, किसी से पैसे लेने की बात हो, वो इस समय में आप जरूर करें, इसमें आपको सफलता मिल सकती है। पर इस बात का जरूर ध्यान रखें कि किसी से भी जब मांगे तो थोड़ा प्रेम पूर्वक इस समय में चलने की बात ज्यादा रहेगी। यहां पे इन्फ्लुएंस आपका इस्तेमाल करना बहुत ही ज्यादा बेहतर सिद्ध होगा, जिसके कारण यहां पे सुख सुविधाओं की प्राप्ति भी हो सकती है, या फिर काफी जो टेंशन है, स्ट्रेस है, उससे इस समय में आपको रिलीफ मिल सकता है। खास तौर पे ऐसे समय में अगर इन्वेस्टमेंट्स आप कर रहे हैं, शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं या फिर कमोडिटी मार्केट में इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, किसी भी स्क्रिप्ट में आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, तो इससे आपको शानदार तरीके का लाभ देखने को मिलेगा। तो दूसरी तरफ एक्स्ट्रा सोर्सेज ऑफ इनकम जिसे कहते हैं, वो आप जनरेट करते जरूर नजर आने वाले हैं। यात्राओं की बात कहें तो यात्राएं इस समय में आपके लिए काफी ज्यादा संपन्न देखने को नजर आएंगी, काफी ज्यादा सुख की प्राप्ति होगी। जिस उद्देश्य से यात्रा करते हैं वो उद्देश्य यहां पूरा होता नजर आएगा। पर इस बात का ध्यान रखें कि कहीं ना कहीं इस समय में जो मेहनत है थोड़ी ज्यादा करनी पड़ सकती है। ये कहें कि नॉर्मली जो आपका काम चलता है, जिस फ्लो में चलता है, उस फ्लो में आज के दिन बार बार रुकावटें देखने को मिल सकती हैं। पर बड़े बुजुर्ग इस समय में अपनी हेल्थ को लेकर के आराम फरमाने वाले हैं, कोई परेशानी इस समय में नहीं है। घर परिवार के साथ में इस समय में काफी ज्यादा खुशी का माहौल आपको देखने को मिलने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं मिथुन राशि की, तो आपके लिए सिक्स हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का सात, अष्टक वर्ग में इक्कीस डॉट्स है। यहाँ कह सकते हैं कि सिक्सटी परसेंट दिन आपके लिए पॉजिटिव है, पर जहां पे पारिवारिक जीवन कहे, दाम्पत्य जीवन कहे, सांसारिक जीवन कहे, ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं, पर आध्यात्मिक चिंतन इस समय में आप करते नजर आ सकते हैं। चिंताएं बहुत ज्यादा हैं या फिर खुद को लेकर के इनसिक्योरिटीज इस समय में बढ़ती नजर आ सकती हैं। चाहे घर में किसी के साथ में कुछ कहा सुनी ज्यादा हो गई है, उसे आप आराम से सुलझा लेंगे, कमाई है वो भी हो जाएगी, पर अंदर की जो मशक्कत है, जैसे हम कहते हैं कि एक इंटरनल फाइट चल रही है, बहुत ज्यादा सोच रहा हूं, बहुत स्ट्रेस में अंदर ही अंदर हूं, पर बाहर खुश नजर आता हूं, वही चीज इस समय में आपके साथ में होती नजर आ सकती है। और कोशिश यही करनी है कि ये जो इंटरनल फाइट है, इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट है, डिसीजंस को लेके, रिश्तों को लेके, अपनी फाइनेंशियल स्टैंडिंग को लेकर के, या तो फिर खर्चों को लेके, तो खुद को ही वो जंग जो है वो जीतने की जरूरत है। और यहां पे यही कहूंगा कि ऐसा अगर कुछ चल रहा है, अगर इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट है, तो यहां पे कोशिश कीजिएगा कि आज जो आप पानी पीते हैं, सबसे पहले तो चांदी की ग्लास में एक मोती डाल करके रख दीजिए। जब सुबह उठते हैं, यानी कि पंद्रह तारीख शुरू हो चुकी होगी, आप उपाय करेंगे चौदह तारीख की रात को, तो जब पंद्रह तारीख को सुबह उठेंगे तब ये पानी पिएंगे। मोती जो है वो आप साइड में रख लीजिएगा, चांदी की ग्लास से पानी स्वयं पी लीजिएगा, उसके बाद में अपने दिन की शुरुआत कीजिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं कर्क राशि की, तो आपके लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन थर्टी थ्री परसेंट सपोर्टिव है, पर यहाँ पे फिजूल खर्ची कहें या फिर कहीं ना कहीं पे गलत कंपनी यहाँ पे मिल जाना कहें, ये परेशान ज्यादा कर सकती है। खासतौर पे जो यंगस्टर्स जॉब स्विच करने की बात सोच रहे थे, करंट प्रोफाइल में खुश नहीं थे, अब यहां से रिजाइन करने वाले थे, तो आपको थोड़ा समय और इंतजार करना है, क्योंकि ये समय जो है अगले आने वाले, या ये कहूं सिर्फ आज आज का दिन, इस समय में थोड़ा अपने आप पर कंट्रोल रख लीजिएगा। कहीं ऐसा ना हो कि आज के दिन अगर तैश में आकर के सीनियर्स के साथ में कुछ बात करेंगे तो कहीं ऐसे शब्द आपके इस्तेमाल हो सकते हैं जो आपकी इमेज खराब कर दें, और इमेज खराब होने पे इंडस्ट्री में वापस जॉब मिलना परेशानी वाला आपके लिए एक प्रश्न उठ सकता है।
ऐसे समय में जो गृहिणी है खास तौर पे, आपको अपनी हेल्थ को लेकर के इस समय में थोड़ा ज्यादा सावधान रहना है। गर्भवती है तो और ज्यादा सावधान रहें, तो वरना नॉर्मल गृहिणी जो है वो इस समय में चाहे गॉसिप के कारण कहें, घर परिवार के अंदर नॉर्मल बातों के अंदर तैश खा जाना कहें, उसके कारण परेशानियां ज्यादा उठानी पड़ सकती हैं। यहां पर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को लेकर के काफी ज्यादा सवाल उठते नजर आ सकते हैं, चाहे लोन की ईएमआई आने वाली है या फिर खर्च बहुत ज्यादा हो गए, हर चीज ईएमआई पे चल रही है, तो यहां पर कुछ चीजों को लेकर के प्रश्न स्वयं के मन में उठते नजर आ सकते हैं। इन पर थोड़ा आपको कंट्रोल रखने की जरूरत ज्यादा रहेगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं सिंह राशि की। आपके लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी सेवन डॉट्स हैं। ये सिचुएशन अगर सिक्स्थ हाउस का चंद्रमा होती तो बहुत पॉजिटिव हो सकती थी, पर क्योंकि फोर्थ हाउस का चंद्रमा है, ये सिचुएशन आपके लिए 80% फिर भी सपोर्टिव है, वरना 100 नहीं बहुत ज्यादा पॉजिटिव हुआ जा सकता था। यहाँ पे सपोर्टिव होने के कारण ये कह सकते हैं कि चीजें मन मुताबिक चल रही है, काम हो रहा है, अपने आप ऑटो पायलट पे चीजें चल रही है, आपकी मेहनत जो है वो रंग ला रही है, पर कहीं ना कहीं पे अंदरूनी तौर पे जिसे हम कहते हैं, यहां पर एक कॉन्फ्लिक्ट ज्यादा नजर आ सकता है। काम करने की इच्छा नहीं है, रेस्ट करना चाहते हैं, रेस्ट करने का माहौल नहीं मिल रहा है, तो इसके कारण इरिटेशन ज्यादा हावी होता नजर आ सकता है। चाहे घर परिवार वाले लाख कोशिशें कर रहे हैं आपको खुश करने की, पर आप स्वयं ही चीजों को लेकर के बुरा बहुत मान रहे हैं, चिढ़ जाते हैं, किसी को कुछ कह देते हैं, आप शब्द का इस्तेमाल करते हैं, ये इस समय में ज्यादा परेशानी वाले आपके लिए नजर आ सकते हैं चीजें। खासतौर पे ऐसे समय में एक और चीज कहूंगा कि दोस्ती के साथ में, दोस्तों के साथ में कहीं बाहर घूमने जाना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, दीपावली अभी अभी हुई है तो इसके बाद में रामा सामा का समय जैसे हमारे यहाँ पे आता है कि स्नेह मिलन होता है परिवार और दोस्तों के साथ में, तो ऐसी जगहों पे जब आप पहुंचेंगे तो कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट्स इस समय में आपके बढ़ सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। कोशिश कीजिएगा कि आज के दिन ही, कल के दिन अगर इसको आप पोस्टपोन कर सकते हैं मीटिंग को तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ऐसे समय में कोई भी बिजनेस रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिसीजन जहां पे कोई बहुत बड़े आपके फंड्स इस्तेमाल होने वाले हैं, तो इस डिसीजन को अभी के लिए आप छोड़ दीजिएगा। अगर ये डिसीजन आपको लेना ही है तो आपको बता देता हूं, 18 तारीख की सुबह को 10 बजे के बाद में आप ले लीजिए, आपके लिए बहुत ही ज्यादा प्रॉफिटेबल सिद्ध हो सकता है। अब यहां पर पर्पल कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होगा, तो शुभ अंक रहेगा नंबर 6। अब बात करते हैं कन्या राशि की, तो आपके लिए थर्ड हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 35 डॉट्स हैं। यहाँ पे सिचुएशन कही जा सकती है कि हमारे लिए 70% पॉजिटिव है, जिसमें अट्रैक्शन पावर बहुत ज्यादा होगा, अट्रैक्टिवनेस आपकी बढ़ जाएगी, कॉन्फिडेंस आपका बढ़ जाएगा, इमोशनल जिसे क्वोशंट कहते हैं, इमोशनल इंटेलिजेंस कहते हैं, वो आपकी बहुत हाई होगी। यहाँ पे लोग आपके पास में आते नजर आएंगे, आपसे राय लेना चाहते हैं, अपनी लाइफ प्रॉब्लम्स आपके साथ में डिस्कस करना चाहते हैं, आप हर किसी के लिए एक गाइडिंग लाइट बन रहे हैं।
वो होता है ना कि लाइट हाउस एक होता है जो हर समुद्र के किनारे पे होता है, आने वाली बोट्स को, आने वाली शिप्स को वो रास्ता दिखाता है। तो वही चीज आप बनने वाले हैं कि स्वयं की जिंदगी में कितनी भी लहरें और तूफान चल रहे हो, पर आगे वाले को रास्ता आप जरूर दिखाने का काम इस समय में करने वाले हैं। इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स स्वयं के ज्यादा होंगे पर दूसरों के लिए सुलझाते नजर आने वाले हैं। और इसके कारण ये जरूर कहूंगा कि हर किसी के पसंदीदा इंसान बन जाते हैं, वो इस समय में आप बनने वाले हैं। ऐसे समय में फाइनेंशियल मॉनेटरी गेन्स आपको मिल सकते हैं। यहां पे यह भी कहूंगा कि अगर जॉब की कोई परेशानी है तो यहां पर अगर सही से बात हो जाए, आमने सामने बैठ के बात हो जाए, तो शायद जो जॉब की प्रॉब्लम है, जॉब में समस्या चल रही है, कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वो आपके इस समय में खत्म हो सकते हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं तुला राशि की, तो तुला राशि के लिए इस समय में चंद्रमा है सेकंड हाउस में, विपद तारा का साथ जो कंफ्यूजन को बढ़ाने का काम जरूर करेगा। और अष्टक वर्ग में रहेंगे 21 डॉट्स, जो ओवरऑल सिचुएशन को 25% आपके लिए सपोर्टिव बना रहे हैं। पर ऐसे समय में सबसे बड़ी परेशानी आने वाली है बुद्धि की। गलत चीजें सोच रहे हैं, गलत फहमियां उत्पन्न हो रही है, गलत शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, कम्युनिकेशन प्रॉब्लम इस समय में बढ़ रही है। और यही चीज है जो इंसान के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होती है। और वहीं पे परेशानी, बड़े खर्च कर बैठते हैं, लोगों को इंप्रेस करने की कोशिश करते हैं। यहां पे इंप्रेस सामने वाले को कैसे कि तू बड़ा कि मैं बड़ा, चल आज देखते हैं। ये परेशानी ज्यादा है कि ईगो की फाइट इस समय में बढ़ रही है। खास तौर पे ये जो है ये पुरुषों में ज्यादा देखने को मिलने वाला है। तो महिलाएं जो हैं वो इस समय में अपनी आंखों को लेकर के परेशान ज्यादा नजर आ सकती हैं। आपको थोड़ा ज्यादा सावधान इस समय में रहना है। या आंखों को लेकर के जो परेशानी है, खास तौर पे कंजक्टिवाइटिस की कह सकते हैं, इरिटेशन बहुत ज्यादा है, ब्लरी विजन है या चोट लग गई, इनकी परेशानी इस समय में आपके सामने आ सकती है। व्यापारी वर्ग और नौकरी पेशा इंसान इस समय में कहूंगा कि थोड़ा अपने आप पर संयम रखें। क्लाइंट है या फिर सामने कस्टमर्स हैं तो इनको बहुत प्रेम पूर्वक बातें समझाने की कोशिश करें। अगर आपका पारा चढ़ रहा है तो ऐसे में अपने स्टाफ को उनके सामने रखना ज्यादा बेहतर रहेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो राशि भाव में ही चंद्रमा, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स 100% पॉजिटिव सिचुएशन बनाते हैं। शानदार लोगों की यहां पे कंपनी मिल जाना, जैसे हम कहते हैं कि हम एस्पायर करते हैं ऐसे लोगों के साथ में बैठना, हम एस्पायर करते हैं इन लोगों के जैसा बनना, मेरे आइडल हैं कोई, तो उनके साथ में मुलाकात इस समय होती नजर आ सकती है अगर आप कोशिश करते हैं। तो यहां पर हर काम में सफलता मिलती है, भाग्योदय कारक स्थिति बनती है, जिसे हम कहते हैं कि मैं कोशिश कर रहा था और अपने आप हो गया।
नॉर्मली करते थे, नहीं हो पाता था, मुंह के बल गिरते थे। आज के दिन कोशिश कीजिए, कॉन्फिडेंस है, अट्रैक्टिव पावर है, लोगों को मनाने की ताकत है, ये सब मिलकर के इस तरीके की सिचुएशन डेवलप कर रहे हैं जहां पर आपने कुछ कहा तो वो जरूर होगा। यहां पे मैनिफेस्टिंग पावर जिसे कहते हैं वो आपकी बहुत स्ट्रांग है, तो यहां पे अपने कम्युनिकेशन पे कमांड बहुत शानदार रहने वाला है। खास तौर पे गृहिणी भी है, आपको यही कहूंगा, अगर घूमने की प्लानिंग चल रही है, न्यू ईयर पे कहीं घूमने जाना चाहते हैं, अपने लाइफ पार्टनर को इस समय में मनाने की कोशिश कीजिए। प्रेम पूर्वक मनाइए, जैसे आपको मनाने की इच्छा है वैसे मनाइए। जो इस समय में आप कोशिशें करेंगी वो आपकी सफल हो सकती है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं धनु राशि की। आपके लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहां पर 70% सपोर्टिव है, पर ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा बिना बात के खर्च और कहीं ना कहीं पे अनजस्टिफाइड खर्च करता हुआ नजर आ सकता है कि क्रेडिट कार्ड है, शॉपिंग करने निकले थे, आसपास में चीजें देखी, शॉप कर लिए, क्रेडिट कार्ड स्वाइप कर लिया, बाहर जब आते हैं दुकान से तब रियलाइज होता है कि ये क्या गलती कर दी। वही चीज इस समय में आपके लिए परेशानी वाली बन सकती है कि ना चाहते हुए मैंने अपने सिर पे कर्ज चढ़ा लिया, तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं भी इस समय में ग्रसित रहेंगी। यहां पर एक साफ तौर पे चीज बताता हूं कि अपने इन लॉज के साथ में इस समय में अगर बात करते हैं तो थोड़ा सोच समझ करके करना ज्यादा जरूरी है कि आप एडवाइस दे रहे हो, आपकी एडवाइस गलत तरीके से ली जा सकती है कि आप एडवाइस में कोई एग्जाम्पल देते हैं, वो एग्जाम्पल उसको वो पर्सनल मान करके आपके साथ में चिढ़ सकते हैं या फिर आपके खिलाफ इस समय में होते हुए नजर आ सकते हैं। इसका ध्यान रखना ज्यादा जरूरी है। और कहीं ना कहीं यात्राएं हैं या फिर जिसे हम कहते हैं कि ज्ञान बहुत है, पर ज्ञान के पीछे जो सपोर्टिंग मॉनेटरी फेस चलता है, या फिर ये कहते हैं कि श्री संपन्न इंसान है तो श्री संपन्न इंसान की ज्ञान को भी सराहा जाता है, तो वो वाली चीज आपके साथ में इस समय में देखी नहीं जाएगी कि एडवाइस जरूर दे रहा हूं पर खुद इस एडवाइस को नहीं मानता। ये प्रॉब्लम इस समय में परेशानी वाली सिद्ध हो सकती है। यहां पे खास तौर पे नौकरी पेशा इंसान है तो आपको यही कहूंगा कि इस समय में पेशेंस बनाए रखना है। अपने सबॉर्डिनेट्स हैं, समय पर नहीं आ रहे हैं, अभी तक छुट्टी के मूड में चल रहे हैं, तो ऐसे समय में उन पे गुस्सा करने की बजाय, क्रोधित होकर के कुछ गलत बोलने की बजाय आप सिर्फ और सिर्फ शांत रह करके देखते रहिए। इस बात पे ध्यान ज्यादा रहिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 1। अब बात करते हैं मकर राशि की, तो आपके लिए इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा, अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 32 डॉट्स है। 100% पॉजिटिव सिचुएशन बनती है, जिसके कारण हंसमुख व्यवहार ज्यादा रहेगा, खुश ज्यादा नजर आते हैं। खुश सिर्फ नजर ही नहीं आते बल्कि स्वयं भी खुश हैं। कई बार एक समय आता है कि एक फीलिंग आती है मैं कंटेम्प्ट हूं, जो है मेरे पास में बहुत है, मैं बहुत खुश हूं, जो मैंने पाया, जो मैंने किया, जो मेरे साथ में हुआ, हर चीज को लेके एक स्वीकृति मन में आ जाती है, वो इस समय में आपको देखने को मिल सकती है।
अपने इनकम में मन चाहा आपको काम करने का मौका मिल रहा है, मन चाहा कमाई हो रही है, तो ओवरऑल लिविंग स्टैंडर्ड भी सुधर रहा है। इस समय में जहां इंसान ऑफिस में बिजी रहता है, आप ऑफिस से घर आकर के अपने फैमिली को इंपॉर्टेंस ज्यादा देंगे और ये चीज आपकी बहुत ही ज्यादा इस समय में अप्रिशिएट की जाने वाली है कि जिसे हम कहते हैं कि फैमिली लाइफ जो है, फैमिली लाइफ को बैलेंस करना, फैमिली को इस समय में प्रायोरिटी देना, वो इस समय देखा जा सकता है। और कहीं ना कहीं जिसको हम कहते हैं सुखी परिवार, और सुखी परिवार के साथ में दाम्पत्य जीवन में सुख, घर परिवार में सुख, बच्चों का सुख इस समय में प्राप्त होने वाला है। ऐसे समय में शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं कुंभ राशि की, तो आपके लिए इस समय में रहेंगे टेंथ हाउस में चंद्रमा, अधिमित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव, जिसके कारण नए काम की शुरुआत, अपने कैरियर में लंबी छलांग, और कहीं ना कहीं पे यह भी कहेंगे कि पैसों को लेकर के इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी जो आप बना रहे हैं, रिसेंटली कोई आपका इन्वेस्टमेंट आपका इनकैश हुआ है, अच्छा प्रॉफिट आया है, तो अब इसको वापस कैसे री इन्वेस्ट करूं, कहां री इन्वेस्ट करूं, इस चीज की आप कहीं ना कहीं प्लानिंग बहुत सक्सेसफुली बनाने वाले हैं। पारिवारिक जीवन और दाम्पत्य जीवन में भी इस समय में काफी ज्यादा आपको बिहेवियर कहें बहुत पॉजिटिव देखने को मिलेगा, एक पॉजिटिव आउटलुक आपका बनना शुरू करेगा। तो यहां पे कॉन्फिडेंस जो है वो आसमान छूने वाला है। अपने आप में, अपनी काबिलियत में जब कॉन्फिडेंस आता है, कॉन्फिडेंस की बैकिंग आ जाए जिस इंसान को, मान करके चल जाइए कि वो इंसान बहुत ही जल्दी सक्सेस पकड़ता है। ऐसा क्यों है? एक इंसान खुद पर ही बार बार सवाल उठाता है, जो सवाल उठाता है वो हमेशा पीछे रहता है, हमेशा यही परेशानी रहती है क्या मैं इस लायक हूं। और एक इंसान होता है जिसको यह चीज मालूम है कि मैं लायक इससे ज्यादा का हूं, मैं आगे आगे बढ़ता हूं। अक्सर देखा जाता है कि जिसमें कॉन्फिडेंस की कमी है वो पीछे रहता है, जिसमें ज्ञान ज्यादा है पर कॉन्फिडेंस कम है वो आगे नहीं बढ़ता, बल्कि जिसके अंदर कॉन्फिडेंस ज्यादा है ज्ञान कम है वो आगे चलते चलते में अपने ज्ञान को भी बढ़ाता चला जाता है और वही इंसान सक्सेसफुल होता है। वो इस समय में देखने को मिलने वाला है कि आप ज्ञान और कॉन्फिडेंस दोनों बैलेंस में है और आगे बढ़ने के लिए, सक्सेस के लिए इस समय आप तैयार हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं मीन राशि की, तो आपके लिए इस समय में नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए कही जा सकती है कि 70% सपोर्टिव है, पर दबाव, भय या फिर डराना, प्रेशराइज करना, बिना बात के कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट करना, वो इस समय में देखा जा सकता है। खास तौर पे ऑफिस पॉलिटिक्स के शिकार हो सकते हैं। जो भी नौकरी पेशा इंसान है, आपको तो इस समय में हर कदम बहुत ही ज्यादा फूंक फूंक के रखने की बात रहेगी। कहीं ना कहीं पे सपोर्ट कलीग्स का जरूर मिल जाएगा, या फिर ये कहें कि एक बास्केट में जो बैड एप्पल्स होते हैं उसमें से कुछ ऐसे निकल सकते हैं जो आपके मददगार सिद्ध हो जाए, आपके शुभ चिंतक सिद्ध हो जाए और आपको इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट जो चल रहा है उसकी खबर देते रहे, जो आपके लिए प्रॉफिटेबल है। तो यहां पर ऐसे लोगों का सर्कल आपको बनाए रखना है। एक बात का ध्यान रखना है कि इस समय में खर्च ज्यादा करना पड़ेगा, लोगों को मनाने के लिए खर्च ज्यादा करना पड़ेगा। सोशलाइज जिसे हम कहते हैं, ना चाहते हुए भी। एक होता है कि इंट्रोवर्ट इंसान है जिसको सोशलाइज करने को कहा जाए वो ना चाह के करता है। एक एक्सट्रोवर्ट होता है जिसको कहते हैं सोशलाइज करो, वो बड़ी खुशी से करता है। यहाँ पे इंट्रोवर्ट इंसान जो है उसको सोशलाइज करने की बात आ रही है और यही चीज देखने को मिलेगी कि हर चीज में द्विस्वभाव हो रहा है। करूं कि नहीं करूं, खर्च करूं कि नहीं करूं, आगे बढ़ूं या नहीं बढ़ूं, और इन्हीं सवालों के साथ में जो डिसीजंस हैं आपके वो पॉजिटिव आप लेते चले जाएंगे। मैं यहां पे आपको क्या कहा कि सपोर्टिव सिचुएशन अच्छी है, तो यहां पे अल्टीमेटली बात यही है कि अपने हित में क्या है वैसे आप आगे बढ़ने वाले हैं। खासतौर पे ऐसे समय में अगर कोई यात्रा कर रहे हैं कमाई के लिए, तो कहूंगा कि कल सुबह सवेरे के समय आप शुरू कर दीजिए अपनी यात्रा। आपके लिए यह यात्रा शानदार सिद्ध हो सकती है, कमाई वाली सिद्ध हो सकती है। यहां ब्लू कलर का इस्तेमाल करना, नीले रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होने वाला है, तो शुभ अंक रहेगा नंबर वन। यह तो हुई बात आज के राशिफल की। अब करते हैं बात विशेष उपाय की कि भाई दूज का रहस्य क्या है। कार्तिक महीने की शुक्ल द्वितीय यम द्वितीय कहलाती है और यह हमारा भैया दूज कहलाता है। इस पर्व का प्रमुख लक्ष्य क्या है? भाई और बहन के पावन संबंध और प्रेम भाव की स्थापना करना। इस दिन बहनें बेरी पूजन करती हैं और भाइयों के स्वस्थ तथा दीर्घायु होने की मंगल कामना करके उन्हें तिलक लगाती हैं। अगर गंगा यमुना में आप नहा नहीं सकते हैं आज के दिन, तो भाई को बहन को घर पर ही नहा लेना चाहिए है। भाई को खाना खिला करके तिलक लगाना चाहिए। इस दिन बहन के घर भाई के खाना खाने से भाई की उम्र बढ़ती है और जीवन के कष्ट दूर होते हैं। और इस दिन बहनों को अपने भाइयों को चावल यानी कि जो राइस होती है वो जरूर खिलाना चाहिए। जो भी आप डिश बना रहे हो उसमें ये कोशिश जरूर करें चावल हो, चाहे वो खीर के माध्यम से ही आप खिला लें। इस दिन गोवर्धन कूटने की प्रथा भी है। गोबर की मानव मूर्ति बना करके छाती पर ईंट रख करके स्त्रियां उसे मूसलों से तोड़ती हैं। दोपहर के बाद में बहन और भाई पूजा विधान से इस पर्व को प्रसन्नता से मनाते हैं। और इस दिन यमराज जी के पूजन का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। पौराणिक आख्यान के अनुसार इस दिन भगवान यम अपनी बहन यानी कि यमुना के यहां मिलने आया करते थे और उन्हीं के अनुकरण पर इस दिन जो लोग अपनी बहनों से मिलते हैं उनका यथेष्ट सम्मान, पूजन आदि करके उनसे आशीर्वाद रूप तिलक प्राप्त करते हैं और उन्हें इस दिन मृत्यु भय खत्म हो जाता है। भैया दूज की एक ऐसा ही पर्व है। इस अवसर पर भाई अपनी बहनों के यहां उनकी पारिवारिक स्थिति का परिचय प्राप्त करते हैं। सुख हो दुख हो उसको पूछते हैं, अपना क्या है वो उनको बताते हैं। अपने सामर्थ्य अनुसार वे उसे भेंट दे करके अपने भ्रातृ स्नेह को दृढ़ करते हैं। ये दृढ़ पारिवारिक संगठन ही भारतीय कुटुंब प्रणाली की जान है।
हमेशा की तरह प्रार्थना यही करूंगा कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।